नमस्कार दोस्तों, आप सबका एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूँ। अगर आप कॉम्पिटिटिव exams की तैयारी कर रहे हैं तो ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए क्वेश्चन देखते हैं। वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात की करो जिससे 180 को गुणा करने पर वह परिपूर्ण वर्ग बन जाए। तो हमें ऐसी संख्या ज्ञात करनी है जिससे कि हम 180 को गुणा करेंगे, 180 को उस संख्या से गुणा करेंगे तो कोई ऐसा नंबर आएगा जो कि पूर्ण रूप से वर्ग बन जाएगा। तो इस प्रकार की संख्या ज्ञात करने के लिए हमें क्या करना होगा, तो सबसे पहले देखिए, अगर छोटी से छोटी संख्या पूछा जाए तो हमें हमेशा एलसीएम लेना होता है, और अगर बड़ी से बड़ी संख्या यहाँ पे आए तो हमें एचसीएफ लेना होगा इसका। तो यहाँ छोटी से छोटी संख्या पूछी गई है तो हम 180 के एलसीएम लेंगे सबसे पहले। तो चलिए इसका एलसीएम लेते हैं। टू नाइन जा एटीन, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, फाइव वन जा फाइव। तो इसके एलसीएम हमारे पास क्या क्या फैक्टर्स आए इसके हमारे two multiply two multiply three multiply three multiply five, ये हमारे पास इसके फैक्टर्स या एलसीएम आया है। अब हमें, हम किस प्रकार से इस नंबर को निकालेंगे जिसको, जिससे कि 180 को गुणा करें तो ये पूर्ण रूप से एक वर्ग संख्या बन जाए। तो हम इसको देखते हैं, जिसके भी दो जोड़े बन रहे हैं उसको हम छोड़ देंगे, तीसरा नंबर जिसके जोड़े नहीं बन रहे हैं उससे हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो एक पूर्ण रूप से वर्ग संख्या बन जाएगी। जैसे करके भी देखते हैं, 180 मल्टीप्लाई 5 करते हैं, फाइव एट जा फोर्टी, फाइव वन जा फाइव फोर नाइन, नाइन हंड्रेड। तो 900 एक ऐसी संख्या बन गई है जो कि 30 का पूर्ण रूप से एक वर्ग है, परिपूर्ण वर्ग है। तो इसलिए हम एलसीएम लेके और जिसके पेयर्स हमारे पास हैं उनको छोड़ देंगे, और जो पेयर में नहीं है उसी संख्या से अगर 180 को गुणा करेंगे तो एक परिपूर्ण वर्ग संख्या हमारे पास बन जाएगी। तो इस प्रकार से आप शॉर्ट ट्रिक द्वारा इस क्वेश्चन को इजीली सोल्व कर सकते हैं। धन्यवाद।